साथियों नमस्कार एक छोटा सा टॉपिक में डिसकस करूंगा कि जो चाइल्ड कस्टेडी के मैटर है उसमें जल्द अन्विक्षा डिसकॉम कहेंगे इस्पीडली ट्रैल वो कैसे होगा जिसके रहे कानुनी प्रावधन किया है कानुनी प्रोटोकॉल किया है यह बेसिक प्र करते हों या करना चाहते हों तो आपको कुछ बिद्वों का ध्यान रखना होगा ताकि आप ऐसे मुद्वों को एजली जो है कंटेस्ट कर सको और इसमें अच्छा रिजल्ट जो है प्राप कर सको जो चाइल्ड कस्टेडी या जो चाइल्ड विजिटेशन की साइंस है यह सबसे पहले बच्चे के साथ जो है को डेफ्रेप्ड करना होता है वो रहरा है अपनी मान के बास में उसके दिमाग में यह पॉइसनिंग किया जा रहा है कि पिता खराव है उसकी प्राब है और इनोंने तुमारी मा की लाइब जो है खरा पर दी सबस्सेब कर देना हो अगर बच्चा अड़ियाना कि मुझे सिर्फ और सिर्फ अपने पिता के पास में रहना है तो माँ भी कुछ नहीं कर सकती और बच्चे को ओपिनियन वहां पर एक करता है जब बच्चा कोट से कहता है कि मुझे मेरे पिदा के साथ रहना है और वहां पर रहने से मैं अधिक सब्सक्राइब करने में आपको थोड़ा सा काम तो करना पड़ेगा ताकि जो मार्क की रुगावट है वह मिनिमाल हो जाए या हट जाए साथियों इस मामले के अंदर जो कि है के एस सुमी सुमाई बाराम सुरेश कुमार जो की दिल्ली आइकोड का जो है जज्जमेंट है 31 दुलाई 2023 का इसमें दोनों ही केसे को लेकर जो है गाइडलाइस लेड़ांग की गई है डेवार्स को भी लेकर और चाइल्ड कस्टेडी और एल्टी मिडली रिलीव जो है पक्षकार को नहीं दिया जो पक्षकार वे थी तब आई कोड पहुँचिया उनका कहना यह था कि लेड़ा उसमें रिजल आया या नहीं आया वो बात की बात दी पर जिस तरह से लेड़ा के लेड़ाइस वो एक मौकरी था जस्टिस सिस् पांस साल छे मेंने बाद भी रिप्लाइ को रिकॉर्ड पर रखा जा रहा है तो लिटिकेशन का जो प्रॉसेस है वो तब ही इंप्रूब हो पाएगा जब जच खुद केस मेनेजमेंट पे जो है द्यान देंगे सातियों आप सब जानते हैं कि गाइडलाइन्स जो है फ्रे एड़ोकेट बार असोशेशन बनाम यूनिन अफ इंडिया जिसका साइटेशन है दूजर पांच वॉल्यूम छे है एससी सी पेस थ्री फोर फोर में यह सपस्ट किया है कि जो मैट्री मोडल एटिकेशन है दे शुट भी ऑन एक्स्पीडियर्ट ट्रैक बट इसके बावज ऐसे ही चैनल के जूट पांत साल दस साल तो क्या फाइदा यह प्रिध्द से होना की वक्षी जो है रह जा है और के एक और हमारे देश पेस्ट में उसका है भी रेमेडिया मीन्स जहां पर राइड भी है तो राइड भी है इंफरिंग भी हो गए है रेमेडिया का टाइम लिए इंपार्ट नहीं हो रही है तो उसका नुक्सान जो है हमको इस करना पड़ता है साथियों कोड ने इस केस में कुछ गाइडलाइज दी और इसके लावा चाइड कस्टी केस हो या ऐसे मामले हो जहां पर इंटरिम की अप्लिकेशन जो है फाइल होती है वोकि जब भी हम केस रणने जा रहे हैं इंटरिम का खासकर बात कर रहो है चाइड विजिटेशन को लेके तो वहाँ पर बच्चे से मिलने का अधिकार जो है जलसे मिल जाना जज जो भी करें वो जज जाने पर अगर जज इस अरजी को कॉंसिटर नहीं कर रहा है उसको डिस्पोसर टैमले नहीं कर रहा है तो वहाँ पर हाई कोर्ट जाकर आप आर्टिकल टू टू सिक्स सविधान के तहत रेमेडिय जो है प्राप कर सकते हैं वो गाड़लाइस के है कि जो भी कारवाईट पेश होगी उसमें जो अपिरेंस की डेट है अपोसिट पर्टी की वो 30 जिन से कम ही रहेगी या 30 जिन तक रहेगी अपोसिट पर्टी अपियर होगी उसको रिप्लाइप पेश करना है तो इस समय को 120 जिन तक एक्सेंट कर सकते हैं पर इसके लिए वि पर यह अरजी जो है 30 दिन में आ जाने चाहिए reply file करने के और 15 डेज में code को उसका disposal करना ही करना है उसके बाद 4 बिक में code को जो है issues frame करने है 6 मेरे में code को जो है evidence को record करना है दोनों पक्षों की और उसके बाद written argument अगर है तो उसको record पर रखना है पर यह argument जो है हम 15 days के अंदर अंदर दे सकते हैं यदि हमने oral भास कर ली है यह 30 जिन पहले दे सकते हैं यदि हम oral भास करना चाहते हैं और उसके बाद court को 30 जिन में matter को जो है disposal करना है तो यह guidelines जो है काफी important है और court ने specific भी किया है कि यदि भी provision नहीं है पर जब तक provision नहीं आता है तब तक यह guidelines जो है अमल में रहेगी तो कुल मिला कि जब भी आप case को fight कर रहे हैं तो इन guidelines का विश्रिश द्यान रखिए ताकि हमारे जो rights कानुद में हैं वो inferring ना हो वो interact रह सकें और यदि वो inferring हो रहे हैं तो हम as for law remedies को जो है वो obtain कर सकें उमीद करता हूं कि आज के topic ने आपको enlighten किया होगा आज की topic के मादियम से आपने महत्पूर्ट जांकरिया चाइल कस्टिडी केस विजिडेशन केस इसका अलियर आपके साथ तिल दें जया हिंद जया भारत